हेलो दोस्तों, Unacademy के हिंदी यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आपने खबर चर्चा में सुनी होगी, बहुत ज़्यादा उस पर डिबेट हो चुकी है, कई सारे लोगों ने सेशंस ला दिए हैं। भारत और इंडिया, ये जो दो शब्द हैं, इस पर ये मूलतः डिबेट केंद्रित है और इस डिबेट के पीछे जो मूल तर्क है वो वर्तमान सरकार द्वारा लिए गए कुछ स्टेप्स हैं। खासतौर से वो जो स्टेप्स हैं वो G20 समिट में कुछ आयोजन होने थे, जिसके बाद जो सरकारी आदेश या सरकार की तरफ से दिए जाने वाले इनविटेशन थे उनमें परिलक्षित हुए। इस पर कई सारे सवाल खड़े हुए कि ऐसा क्यों किया जाना था। अभी हम इस सभी बातों को एक एक करके देखेंगे और उम्मीद है आप लोगों ने देख भी लिया होगा। लेकिन जो इस चीज इस पूरे परिचर्चा के दौरान हमें सीखनी है या जाननी है वो यह है कि आखिरकार इस चीज़ का मूल कहाँ से शुरू हुआ। मैंने आपको अपने सेशंस में हमेशा यही समझाया है कि UPSC की परीक्षाओं को टारगेट करने के लिए आपको हमेशा ये जानना है कि क्या है, यानी वर्तमान जो खबरें हैं वो आपको इस ओर इशारा करती है कि क्या चल रहा है, उसके पीछे की जो मूल भाव है क्यों है, उसको आपको जानना है, उसको पकड़ना है। तो क्यों है का एक भाव ये भी आएगा कि ऐसी अगर घटनाएं सामने होती हुई दिखी है तो वो क्यों हुई है, इसका मूल उद्देश्य क्या है। उद्देश्य कुछ भी हो सकता है, सरकार ने ऐसा क्यों किया या क्यों नहीं किया उसका उत्तर सरकार देगी, लेकिन हम इस परिप्रेक्ष्य को समझते हुए एक आकलन करेंगे। ठीक है, जो आज का टॉपिक है वो है इंडिया वर्सेस भारत, राष्ट्र के नाम का संक्षिप्त इतिहास। तो असल में इंडिया वर्सेस भारत है नहीं, इंडिया वर्सेस भारत की एक डिबेट देखने को मिल रही है। कुछ लोग कहते हैं कि भाई इंडिया शब्द को नहीं होना चाहिए, यह हमें मूल रूप से औपनिवेशिक काल की याद दिलाता है। वहीं कुछ लोग कहते हैं ये हमारा ब्रांड नेम है, विश्व में हमारी पहचान इंडिया के नाम से होती है, हमने एक लंबा इतिहास इसके साथ जिया है, तो आज के समय लोग हमें इंडिया के नाम से जानते हैं। वहीं जो भारत का नाम आता है तो भारत को लोग कहते हैं कि हमारी मूल भावना है, भारत कहते हैं एक आत्मा है, वहीं कहते हैं कि इंडिया हमारा दिल है। तो भारत अगर भारत के लोगों की आत्मा है और चेतना है तो उसको भी नहीं छोड़ा जा सकता, और इंडिया हमारा ब्रांड नेम है तो उसको भी नहीं छोड़ा जा सकता। फिर डिबेट क्या है, इस पर बात करते हैं। देखिए G20 जो शिखर सम्मेलन है वो आयोजित हो रहा है। आपको पता है कि 9 और 10 सितंबर 2023 को नई दिल्ली में इसका आयोजन किया जा रहा है। अब इस आयोजन से पहले कुछ और आयोजन होते हैं जो कि भारत के राष्ट्रपति की तरफ से जो गणमान्य व्यक्ति आ रहे हैं, अलग-अलग देशों के राष्ट्राध्यक्ष आ रहे हैं, उनको एक तरह की इनविटेशन भेजा जाना था। अमूमन हम क्या करते हैं कि सामान्यतः जो इनविटेशन भेजा जाता था वो भेजा जाता था President of India के नाम से। इस बार जो भेजा गया है वो भेजा गया President of Bharat के नाम से, यहाँ आपको दिख जाएगा। उसके बाद एक और पत्र जारी किया जिसमें प्राइम मिनिस्टर ऑफ भारत लिख दिया गया था। इसी तरह का वो भी एक इनविटेशन था। तो जब दो ऐसी खबरें सामने आई तो उसके बाद विपक्ष के नेताओं ने इस पर कई तरह की टिप्पणियां की। उन्होंने इसको खुद के अलायंस से भी जोड़ा कि विपक्षी दल अगर इंडिया के नाम से एक अलायंस बना रहे हैं तो सरकार का मूल प्रयास है या मूल भाव है कि इस चीज़ को इससे थोड़ा सा डाइवर्ट कर दिया जाए या पब्लिसिटी इस नाम के इस तरह के आयोजन को कर देने से थोड़ी कम हो जाएगी, उनके आयोजन को थोड़ा सा कम मीडिया कवरेज मिलेगा। बहरहाल ये राजनीतिक बातें हैं। हमें क्या जानना है? हमें ये जानना है कि इस पूरी परिघटना के पीछे ठोस कारण क्या है या ठोस स्थितियां क्या हैं। अगर आप कहीं भी बाहर जाते हैं, पान की दुकान में जाते हैं, किसी सड़क के किनारे घूमते हैं, किसी व्यक्ति से बात करते हैं, बस स्टैंड पर खड़े होते हैं, तो आपको ऐसी चर्चाएं हर जगह मिलेंगी। लेकिन एज एन UPSC कैंडिडेट आपको उन चर्चाओं में ठोस चीज़ों को जानना होता है और आपसे उम्मीद भी की जाती है। तो इससे चर्चा ये भी एक शुरू हो गई कि सरकार संसद के आगामी विशेष सत्र के दौरान क्या इंडिया का नाम बदलकर भारत रखने का कोई प्रस्ताव ला देगी। ठीक है, इस पर आते हैं कि करके। तो इस पर समझने के लिए जो मूल बात है वो यह है कि जो हमारा संविधान है वो क्या कहता है। संविधान का अनुच्छेद एक एक, जहां पर भारत के जो संघ राज्य क्षेत्र है उसकी चर्चा की गई है और उसमें लिखा गया है, सबसे पहला ही स्टेटमेंट है, India that is Bharat shall be a union of states. India that is Bharat will be shall be a union of states. इसी शब्द को अगर आप हिंदी में पढ़ेंगे, भारत अर्थात इंडिया जो कि राज्यों का एक संघ होगा। यहां पर इस बात को भी लिखना जरूरी है, भारत अर्थात इंडिया राज्यों का संघ होगा। अब यहां पर बहुत मूल बात है जो आपको यहीं पर समझ लेनी है, वो क्या है? तो वो ये है कि इंडिया दैट इज भारत, एक स्टेटमेंट जो इंग्लिश वाला आपको कॉन्स्टिट्यूशन का पाठ पढ़ने को मिलेगा उसमें ऐसा लिखा हुआ India that is Bharat. Hindi वाला पढ़ेंगे तो उसमें लिखा है भारत अर्थात इंडिया, यानी दोनों ही शब्द अलग अलग नहीं है, दोनों ही शब्दों को एक साथ इस्तेमाल किया जा सकता है और दोनों इंटरचेंजेबल हैं आपस में, अलग शब्द नहीं है। भारत अर्थात इंडिया, इंडिया अर्थात भारत। अब कोई भी बहस नहीं इसके बाद बचती है संविधान के अकॉर्डिंग। लेकिन पहले पीछे क्या लिख दिया गया था?
President of Bharat, prime minister of Bharat, मतलब ये कहने के लिए इन शब्दों को आप सोच सकते हैं कि अगर इंग्लिश वाला फ्रेज को यूज किया जाना है कि President of India, तो उन्होंने इंडिया वाले शब्द का इस्तेमाल कर लिया, लेकिन अगर President of Bharat लिख दिया तो गलत थोड़ी होगा, या प्राइम मिनिस्टर ऑफ भारत लिख दिया या प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया लिख दिया, तो अलग अलग चीज़ें नहीं है संविधान के मुताबिक, क्योंकि संविधान में दोनों ही चीज़ों को एक साथ लिखा गया है। तो इंडिया और भारत दोनों को ही आधिकारिक नाम के रूप में मान्यता संविधान देता है। जैसे कि अगर आप भारत के नागरिकों का पासपोर्ट देखते हैं उसमें लिखा होता है भारत गणराज्य, यानी रिपब्लिक ऑफ इंडिया, दोनों ही लिखा होता है। इसी तरह आप आरबीआई में भी देखते हैं, भारतीय reserve bank, reserve bank of India, भारतीय रेलवे, इंडियन रेलवे। तो इंग्लिश और हिंदी के कंटेक्स्ट में थोड़ा सा चीजें आपको दोनों ही तरह से देखने को मिल जाएंगी। इसका इतिहास क्या है, जो नाम हमें संविधान के अंतर्गत देखने को मिलता है, इसमें एक और बात यह भी है कि नाम को लेकर भी संविधान सभा में ठीक ठाक बहस हुई थी और अलग अलग सदस्यों ने अलग अलग तरह के तर्क दिए थे। क्योंकि भारत के अगर आप प्राचीन नामों को देखेंगे तो आपको बहुत सारे नाम जानने को मिलेंगे, जैसे हिंदुस्तान, जम्बूद्वीप, आर्यावर्त, मेलुहा, ठीक है, इसके अलावा इंडिया, इसके अलावा भारत, भारतवर्ष, तो कई सारे नाम हैं। अब जैसे हिंदू हिंदू शब्द आता है, हिंदू शब्द को लेकर के भी एक इतिहास है, भारत शब्द को लेकर के भी एक इतिहास है। तो पहले भारत को देखें, भारत, भरत या भारतवर्ष, अगर आप इसको समझें तो आपको पौराणिक कथाओं में, साहित्य में पुराने आपको इस तरह के शब्द जानने और पढ़ने को मिल जाएंगे। भारत शब्द तो पुराण में अगर आप देखते हैं तो पुराणों में भारत का जो क्षेत्र है वो लिखा गया है दक्षिण में समुद्रों से लेकर के उत्तर में बर्फ के क्षेत्रों तक जो भारत है वो फैला हुआ है, उसके बीच की भूमि। जो हिंदुस्तान नाम है वो हिंदू शब्द से आया है। अब जो भरत नाम है तो दुष्यंत और शकुंतला के पुत्र हुए हैं, जो ऋग्वैदिक काल के जो जनजाति थी उनके पूर्वज माने जाते थे, तो ऐसा भी कहा गया है कि उनके नाम से चीजें आई हैं। ठीक, उनको सर्वदमन या सर्वविजेता के रूप में जानते थे हम। तो प्राचीन भूमि पर ऐसा कहा जाता था कि उन्होंने अपना आधिपत्य जमाया था, जिसको हम भारत भूमि के नाम से अभी पुकार रहे हैं। और उसके बाद जो भी इस भूमि पर रहने वाले लोग थे वो उसके उनके पूर्वज रहे हैं, तो उनके नाम के साथ इनको जोड़ करके देखा जाता है। जो हिंदुस्तान नाम है उसको अगर आप देखें तो संस्कृत में सिंधु शब्द है, उसे ही इंडस कहते हैं। तो फारसियों ने इसको हिंदू कहा। छठी शताब्दी ईसा पूर्व जो के अकेडेमियन साम्राज्य वहां पर हुआ था, जिसमें आप डेरियस का, साइरस का या ज़र्क्सीज़ जैसे जो कुछ राजाओं का नाम जानते हैं या पढ़ते हैं, अपने इतिहास में पढ़ा है, कई सारी इससे जुड़ी हुई फिल्में भी बन चुकी हैं। तो वो उस काल के शासनकाल जो चला आया है 600 ईसा पूर्व से लगा करके 300 ईसा पूर्व तक। उसके बाद अगर आप सिकंदर की विजयों को देखें तो सिकंदर ने भी सिंधु के क्षेत्र तक आकर के हमले किए और विजय प्राप्त की।
तो इस क्षेत्र को वो लोग क्या बोलते थे? सिंधु वाला क्षेत्र, इसको इंडस उसके बाद आया है तो उसको हिंदू नाम से जानते थे। और जब ग्रीक लोग पहुँचे तो ग्रीक लोगों ने इस, इनके ही नाम को हिंदू को उठा करके फिर इंडस के नाम से उन्होंने इसको लिखना शुरू किया, लिपिबद्ध करना शुरू किया। तो वहीं से इंडिया शब्द आगे चल करके आया। धीरे धीरे अगर आप मुगल एरा के दौरान देखते हैं तो हिंदुस्तान शब्द बहुत प्रचलन में था। हालाँकि उत्तर की भूमि के साथ साथ दक्षिण की भूमि तक हिंदुस्तान शब्द चलता था, लेकिन जब 18वीं शताब्दी का मध्य आया तब अंग्रेजों ने सत्ता को धीरे धीरे अपने हाथ में लेना शुरू कर दिया, राजनीतिक शक्ति उनके हाथ में आई। तो उन्होंने जो क्षेत्र के हिसाब से नाम रखा अपने नक्शों में, अपने गजट में, अपने आधिकारिक पत्रों में, उन्होंने इंडिया शब्द का इस्तेमाल ज़्यादा किया। तो धीरे धीरे जो दक्षिण एशियाई क्षेत्र के बीच में हिंदुस्तान नाम जो चलता था वो इंडिया धीरे धीरे होता चला गया। बाद में जब विभाजन हुआ तो हमने इंडिया शब्द को अपना लिया। हालाँकि जिन्ना उस समय पाकिस्तान को अपना रहे थे, लेकिन जिन्ना का मानना ये था, जैसा कई सारे लेखों में मिलता है, जिन्ना के कई द्वारा लिखे हुए पत्रों में मिलता है, कई बार उन्होंने माउंट माउंटबेटन के साथ अपनी नाराजगी भी व्यक्त की। तो जिन्ना का मानना ये था कि जिस तरह से वो पाकिस्तान को बना रहे हैं, चौधरी रहमत अली ने उस समय उसका जो नाम दिया था तो पाकिस्तान की मांग को उन्होंने पाकिस्तान शब्द को शामिल कर लिया। 1940 के बाद लगातार पाकिस्तान शब्द हमें देखने को मिलता रहा। जिन्ना का मानना यह था कि अगर हम पाकिस्तान शब्द को लेते हैं, पाक भूमि जो मुस्लिमों के लिए बनाई जा रही है, मुस्लिम राष्ट्र होगा, वैसे ही हिंदुस्तान नाम ये अपनाएँगे। तो उनकी जो उम्मीद थी जवाहरलाल नेहरू जी से वो यही थी कि ये हिंदुस्तान नाम को अपनाएँगे। लेकिन जब मंजूरी उन्होंने इंडिया शब्द को दे दी तो इससे उनको बड़ा ताज्जुब हुआ, बड़ा दिक्कत हुई। क्यों हुई? क्योंकि जो इंडिया शब्द है, आप समझ रहे हैं ना, बेसिकली वो कहाँ से आता है? इंडस वाले क्षेत्र से। तो इंडस वाला क्षेत्र तो पाकिस्तान के पास भौगोलिक रूप से दिखाई पड़ता है। तो इस पर उन्होंने ये कहा कि इससे भ्रम की स्थिति पैदा होगी लोगों के बीच में, ये नाम नहीं लेना चाहिए इन्हें। लेकिन अब तो वो तो ले लिया था, तो उनको ये भी लग रहा था कि ब्रिटिश इंडिया के बाद ये इंडिया नाम तो नहीं लेंगे क्योंकि ये औपनिवेशिक काल का है। तो काफ़ी ज़्यादा उसमें डिबेट हुई। अभी हम आगे चल करके जो संवैधानिक डिबेट आएगी उस पर भी इसको बात करेंगे। तो नेहरू जी ने discovery of india में भी इसकी चर्चा की है। उन्होंने लिखा कि प्रायः जब मैं एक बैठक से दूसरी बैठक में सम्मिलित होता था तो मैं अपने श्रोतागणों से हमारे इस भारत और हिंदुस्तान के बारे में बात करता था। तो भारत जो शब्द है बेसिकली प्राचीन संस्कृत नाम भरत के ऊपर है, जो इस जाति के पौराणिक संस्थापकों में से एक है। एक एक लेखिका है, हम कहें सोशल साइंटिस्ट उन्हें ज़्यादा बेहतर कह सकते हैं, कैथरीन नाम से। तो कैथरीन ओझा लिखती हैं कि भारत बेसिकली राजनीतिक या भौगोलिक क्षेत्र की अभिव्यक्ति नहीं है, इससे बेहतर हमें इसे धार्मिक और सांस्कृतिक या सामाजिक क्षेत्र के रूप में जानना होगा, क्योंकि भारतीयों की पहचान दरअसल आर्थ मतलब कि राजनीतिक या भौगोलिक या आर्थिक से ज़्यादा सामाजिक और सांस्कृतिक है, धार्मिक है। इस हिसाब से उन्होंने इसकी व्याख्या की है। अब संविधान सभा की परिचर्चा को एक बार देख लें।
तो 17 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने प्रावधान का अंतिम संस्करण सदन में प्रस्तुत किया, जिसमें भारत और इंडिया दोनों ही शब्दों को शामिल किया था। अब जैसे ही शब्द सामने आया तो लोगों ने पढ़ना शुरू किया, तो पहले ही खंड को लेकर के ठीक ठाक बहस शुरू हो गई। 18 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को एक चर्चा के दौरान इंडिया दैट इज भारत पर सदस्यों ने बहस शुरू की और कहा कि इसको बदल दिया जाए। कई सारे सदस्यों का नाम आता है, जैसे जीबी पंत थे, हरि विष्णु कामत जी थे। तो जैसे कुछ देखे, कई सदस्य क्या कह रहे थे कि इंडिया का प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि औपनिवेशिक काल की याद दिलाता है। इसके अलावा इंडिया को भौगोलिक अभिव्यक्ति और प्रशासनिक इकाई के रूप में उन्होंने कहा, इंडिया शब्द से ऐसा फील होता है। तीसरा, उन्होंने कहा मूल शब्द भारत जो है सामाजिक रूप से संगठित क्षेत्र की अवधारणा है, जो सामाजिक सांस्कृतिक प्रथाओं द्वारा एकजुट किया गया था। वही बातें निकल करके आ रही हैं। बाद में भौगोलिक इकाई को सांस्कृतिक पहलू के साथ जोड़कर प्रस्तुत किया गया। तो सेठ गोविंद दास जी ने कहा कि विष्णु पुराण और ब्रह्म पुराण में अगर हम पढ़ते हैं तो भारत शब्द का जिक्र मिलता है, ना कि इंडिया शब्द का। और अगर हम इसको अपनाते हैं तो आगे चलकर ऐसा महसूस होगा कि हमने अंग्रेजों द्वारा जो मानसिकता थी गुलामी की उसको स्वीकार कर लिया है, या, या लंबे समय तक उन्होंने जिस नाम से हमें पुकारा हमने उसको स्वीकार कर लिया है। तो उन्होंने कहा कि अनुच्छेद एक है उसमें इस शब्द को बदल दिया जाए, इंडिया दैट इज भारत जो लिखा हुआ है उसको ऐसे कर दे भारत, जिसे विदेशों में इंडिया के नाम से भी जाना जाता है, कुछ ऐसा कर दे। और उन्होंने इसके लिए आयरलैंड के संविधान की भी बात बताई जहां पर उसे आयर कहा जाता है, इंग्लिश में उसको आयरिश कहते हैं। तो उन्होंने कहा कि एक स्वतंत्र देश के रूप में उन्होंने तो अपने ही शब्द को अपनाया, तो हम क्यों नहीं अपना रहे, ऐसी बात आई। कुछ ने कहा कि सातवीं सदी के चीनी यात्री ह्वेनसांग की बात कही कि उन्होंने भी अपनी जो यात्राओं में देश का जिक्र किया है वो भारत के नाम से किया है, तो हमें आखिरकार इंडिया क्यों रखना चाहिए। हरगोविंद पंत जी ने स्पष्ट किया कि उत्तरी भारत के लोग भारतवर्ष नाम चाहते हैं, भारतवर्ष। या कुछ लोग ये भी कहते हैं कि हिंदुस्तान नाम रखना चाहिए, पटल पर तो हिंदुस्तान नाम भी आया था। तो जहां तक मुझे लगता है कि संविधान निर्माताओं को उस समय ये लगा होगा कि चूंकि पाकिस्तान की मांग की गई है, इसके एवज में जिस तरह से जिन्ना का जिक्र आता है पढ़ने के दौरान, आप अगर पढ़ेंगे माउंटबेटन के साथ पत्राचार में, या एक बार की एक और उससे जुड़ी घटना है कि उनको इंग्लैंड में किसी कला प्रदर्शनी के लिए मानद अध्यक्ष के रूप में आमंत्रित किया गया था। उस कला प्रदर्शनी में जो टाइटल था वो था भारत की कलाएं, कला एवं संस्कृति, इस तरह से। तो ये केवल इसलिए वहां पर इन्होंने जाने से मना किया क्योंकि वहां पर भारत लिखा हुआ था। इनका कहना यह था, इन्होंने पत्र में माउंटबेटन को लिखा कि आप इसको ऐसे कर दीजिए कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान की कलाएं। हालांकि बाद में उससे माउंटबेटन ने रिजेक्ट किया और ये उसके बाद फिर गए भी। लेकिन जो मंशा है वो कुछ इस तरह से दिखाई देती है। तो संविधान में हिंदुस्तान शब्द को शायद इसलिए अपनाने से उन्होंने परहेज किया होगा कि ये एक खास धर्म को इंगित करता हुआ सा दिखाई देता है।
हो सकता है शायद ऐसी कोई बात रही हो, तो आप लोग भी अपनी कुछ राय इस पर रख सकते हैं कि ऐसा क्या रहा होगा। हालांकि जीबी पंत जी ने जो तर्क दिया था वो देख लेते, उन्होंने कहा कि हमें पता होना चाहिए कि यह नाम हमारे देश को विदेशियों ने दिया था, हम इसके प्रति आ, अगर इस शब्द से चिपते चिपके रहते हैं तो हमें ये आता है कि इस अपमानजनक और शब्द से हमें कोई लज्जा नहीं है और हम इसको स्वीकार कर रहे हैं। हालांकि बाद में अंबेडकर जी ने इस पर तर्क को खारिज किया और उन्होंने फिर इस डिबेट को ही ख़त्म करते हुए इसको फिर पारित करवा दिया और आगे चल करके हम इंडिया और भारत दोनों ही नामों को संविधान में देखते हैं। अच्छा, इसके बाद अभी कुछ और चर्चाएं भी सामने आई थी, वो ये थी खबरें कि पाकिस्तान ये चाहता है कि वो अपनी भूमि को इंडिया नाम से शामिल कर ले, तो अगर भारत ने अपने संविधान से इंडिया नाम को हटाया तो वो यूएन चले जाएंगे और यूएन में पाकिस्तान को इंडिया कर लेंगे। हालांकि ठीक है, ऐसी बहुत सारी बातें और चर्चाएं हमेशा सुनने को आती रहती हैं, इस पर ध्यान नहीं देना है। मूल रूप से हमें समझना है कि हमारे संविधान में किस तरह से इन चीज़ों को शामिल किया है और इसका हमारा इतिहास क्या है। तो इतिहास बहुत लंबा है और इतिहास बहुत सुंदर भी है। बेसिकली अगर आप समझें तो किसी भी देश को अपने इतिहास से बहुत कुछ सीखना होता है और इतिहास हमें एक गौरवपूर्ण अनुभव देता है। अगर आप अकेमेडियंस को देखेंगे, जो आ, फारसी साम्राज्य था वो उस समय का अपने आप का सबसे बड़ा साम्राज्य माना गया था और उन शासकों ने जो शासन किया बहुत बड़ी भूमि पर किया। वो सिंधु से लगा करके वहां तुर्की और इधर पर मिस्र के क्षेत्र को पूरा कवर किए हुए थे। उधर ग्रीस का क्षेत्र उन्होंने उत्तर में लिया हुआ था। तो अगर आप वर्ल्ड का मानचित्र आपने पढ़ा है तो आप इस बात को समझ पा रहे होंगे कि बहुत बड़ा क्षेत्र था। तो वहां पर भी इतिहास है ना, इतिहास पर गौरव करने वाली बात है। यूरोपियंस का अपना इतिहास है जिस पर वो गौरव करते हैं, हमारा भी एक इतिहास है जिसमें सिंधु घाटी सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता के नाम से हम जो जानते हैं। जो बेबीलोनिया वाले लोग थे वो व्यापार के लिए इस तरफ आते थे, उस समय वो मेलुहा कहा करते थे। तो अलग अलग समय पर अलग अलग नाम से देश के लोगों की पहचान रही है। कुछ लोग आर्यन थ्योरी के हिसाब से आर्यावर्त को महत्व देते थे, लेकिन वर्तमान समय में जो स्वीकार किया गया है इंडिया और भारत दोनों ही शब्द हमारे पास हैं। दोनों ही नाम, जैसा शुरू में चर्चा की कि एक हमारा ब्रांड नेम है और दूसरा भारत के मूल लोगों की आपस में जुड़ाव को भारत शब्द प्रदर्शित करता है, तो दोनों ही अभी के लिए हमारे पास मौजूद है। तो आपकी इस विषय पर क्या राय है? मैं अपनी राय आपको नहीं, मतलब मैंने अपनी राय पहले भी स्पष्ट कर दी है, तो आप लोग अपनी राय कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। चलिए आज का प्रैक्टिस सेशन, प्रैक्टिस क्वेश्चन ले लें। हमारे राष्ट्र के नाम के इतिहास का संक्षिप्त विवरण दीजिए। संविधान में भारत और इंडिया कैसे आए? तो कुछ डिबेट्स है जिसकी हमने आपसे चर्चा कर ली, तो आप इसके बारे में 150 शब्दों में एटलीस्ट लिखने का अभ्यास कर सकते हैं। आर्टिकल वन को याद रखिएगा। उम्मीद है ऐसा प्रश्न बहुत सिंपल है, लेकिन पूछा भी जा सकता है कि किस भाग में ऐसा किया गया है, तो भाग एक और अनुच्छेद एक का एक, उस हिसाब से याद रखिएगा। तो आज के इस डिस्कशन को यही विराम देते हैं। आपसे मिलेंगे अगले सेशन में किसी अन्य महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ, क्योंकि कई सारे टॉपिक चर्चा में बने हुए हैं और आप लोगों को उनके बारे में सीखना और जानना आवश्यक है, क्योंकि मेंस की परीक्षाएं भी नज़दीक आती जा रही हैं। तो अगर चैनल पर नए हैं तो उसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं, पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए। शुक्रिया।